नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की इस video में हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर आपका बच्चा छः महीने से छोटा है और उसको जो है सर्दी खांसी जुकाम वगैरह हो गया है तो आप बच्चे को ऐसा क्या दे सकती हैं जिससे कि बच्चे की सर्दी खांसी जुकाम वगैरह जो है वो ठीक हो जाए। तो चलिए जान लेते हैं इस video में हमें क्या क्या करना चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि हम छः महीने से छोटे बच्चों के साथ में कुछ ज़्यादा मेडिसिन या कुछ ज़्यादा उसको उनको दे नहीं सकते हैं, लेकिन जो जो चीज़ें हम दे सकते हैं उसी बारे में आपको यहाँ पे मैं बता देती हूँ। तो देखिए, सबसे पहली बात कि जो भी मम्मीज़ हैं, जिनके भी छोटे छोटे बच्चे हैं, जो भी बच्चों को ब्रेस्ट फीडिंग कराती हैं, तो सबसे बड़ी बात, आपका बच्चा जब भी आपको लगता है कि बीमार है, खांसी जुकाम वगैरह उसको हो गया है, तो आप बच्चे के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा रहिए, बच्चे को ज़्यादा से ज़्यादा अपना समय दीजिए और उसको ज़्यादा से ज़्यादा ब्रेस्ट फीडिंग कराइए। सबसे बढ़िया है, सबसे ज़्यादा बेनिफिट बच्चे को यही चीज़ देगी। और साथ ही साथ ये भी ध्यान रखिए कि आप जो है ज़्यादा ऐसा नहीं है सर्दी में हाथ गीले करके आई हुई हो या आपका सर वगैरह धुला हुआ हो और आप अच्छे तरीके से मतलब गीले काम गीले काम वगैरह करके आई हूँ, बर्तन वगैरह धुल के आई हूँ और आप बच्चे को फीडिंग करा दें, तो ऐसा बिल्कुल नहीं करना है आपको। आप जो है थोड़ा सा अपने हाथों को गर्म कर लीजिए, अपने आप को सेक लीजिए, उसके बाद ही आप बच्चे को फीडिंग कराइए। क्योंकि बच्चा देखिए कहीं पे भी उठकर नहीं जाता है, छोटा बच्चा वो एक जगह लेटा ही रहता है, उसको सर्दी कैसे हो सकती है? आपकी वजह से होगी, आपका फीडिंग करता है वो बेटा बच्चा, जिस आप उस आपको सर्दी होगी तो आपके बच्चे को हो जाएगी। ये एक सिंपल सी बात है जिससे कि आपको मानना ही होगा। तो आपकी वजह से आपके बच्चे को सर्दी खांसी जुकाम वगैरह हो जाता है। तो सबसे पहले तो आप अपने आप को मतलब गर्म गर्माहट दीजिए, उसके बाद बच्चे को फीडिंग कराइए, ठीक है। अगली चीज़ है कि अगर आपके बच्चे को खांसी वगैरह हो रही है, उसको ठंडक लग गई है, तो आप बच्चे को जो है लहसुन की पोटली बना करके उसका लहसुन उसमें डाल करके हल्के तवे पे पोटली बना करके उस पर तवे पे रख रख के बच्चे को सिकाई कीजिए। और इस बात का ध्यान रखिएगा, पहले अपने हाथों पे चेक कर लीजिएगा, then उसके बाद बच्चे पे सिकाई कीजिएगा। और डायरेक्ट बच्चे की स्किन पे नहीं करना है, बच्चे ने कुछ एक लेयर पहनी हो उसके बाद ही बच्चे की सिकाई कीजिएगा। तो आप इस तरीके से बच्चे की सिकाई कर दीजिए। और आपका बच्चा छः महीने से छोटा है तो आप बच्चे को जो है लहसुन की माला ज़रूर पहना दीजिए। अगर उसको सर्दी खांसी जुकाम वगैरह हो रखा है, उससे उसको काफ़ी रिलीफ मिलेगा, बहुत ज़्यादा गर्माहट होगी, जिससे कि बच्चे को खांसी में भी आराम मिलेगा। उसको अगर कफ हो भी गया है तो वो भी मेल्ट होकर उसके पोटी के थ्रू बाहर आ जाएगा। आप ये भी कर सकती हैं। साथ ही साथ आप बच्चों के पैरों की अच्छी तरीके से मसाज कीजिए। छोटा बच्चा है, छः महीने से छोटा है, तो मैं यही कहूँगी कि मस्टर्ड ऑयल, जिसमें हम jayphal और अजवाइन, मेथी ये सब वगैरह, लहसुन वगैरह डाल के बनाते हैं, कैसे बनाना है उसका video है चैनल पे, मैं आपको लिंक दे दूँगी। उस तरीके से वो लहसुन का तेल बनाइए, फिर बच्चों की पैरों की तलवों पे अच्छी तरीके से मसाज कीजिए, बच्चों के पैरों की अच्छी तरीके से मसाज कीजिए, बच्चे के बैक की अच्छी तरीके से मसाज कीजिए, उसके सीने की कीजिए, उसके सर की कीजिए। सर पे बच्चे का जो तलवा होता है जहाँ पे पिलपिला सा होता है थोड़ा थोड़ा, उस जगह पे जो लहसुन का जो तेल है उसको आप थोड़ा सा रख दीजिए, मतलब एक सौ दो तीन चार ड्रॉप वहाँ पे डाल दीजिए, जिससे कि वो चीज़ भी गर्म गर्म रहे। ये सब चीज़ें कीजिए जिससे कि बच्चों को गर्माहट मिलेगी, बच्चे को सर्दी खांसी जुकाम में यकीन मानिए अगर आप ऐसा करती हैं, एक दिन आपने पूरा दिन ये सब चीज़ें फॉलो कर ली ना, तो आपको बारह घंटे के अंदर बच्चों में जो असर महसूस हो जाएगा कि आपके बच्चे की सर्दी खांसी जुकाम कम हो गया है और आप भी जो सर्दी में है थोड़ा कवर होके रहिए, ज़्यादा मतलब कान वगैरह खोल के मत रखिए, क्योंकि बच्चा छोटा है, आपको केयर करनी ही पड़ेगी अपनी, देन उसका आपके baby की केयर अपने आप हो जाएगी, यकीन मानिए, ठीक है। और साथ ही साथ अगर बच्चे को ज़्यादा प्रॉब्लम है तो आपका बच्चा अगर 3 महीने से बड़ा है तो आप बच्चे को जो baby विक्स रब आता है वो यूज़ कीजिए, जिससे कि बच्चे को काफ़ी रिलीफ मिलेगा अगर जुकाम सर्दी खांसी वगैरह है तो। आप बच्चों को जो है jayphal ज़रूर लगा दीजिए घिस करके। अगर आप बच्चे को खिलान, खिलाना नहीं चाहती हैं, वैसे हम छोटे, हमारे यहाँ तो छोटे बच्चों को जो है jayphal जो है थोड़ा सा घिस करके बच्चों को खिला दिया जाता है, 6 महीने से छोटे बच्चों को भी थोड़ा सा भी आधी चम्मच। लेकिन अगर आप नहीं खिलाना चाहती हैं तो jayphal को घिस करके बच्चे के सीने पर और बच्चों के तलवे पर लगा दीजिए, उससे भी बच्चे को काफ़ी गर्माहट मिलेगी। तो I hope ये छोटा सा video आपको समझ आ गया होगा और अच्छा भी लगा हो तो प्लीज़ इस video को LIKE ज़रूर कीजिएगा और SHARE ज़रूर कीजिएगा हमारी सभी मम्मी लोग के साथ में, जिससे कि हमारे जो क्यूट क्यूट से baby है अगर उनको ये प्रॉब्लम है तो वो ठीक हो जाए। तो अगर इस video से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो कमेंट जरूर कीजिएगा और हाँ, हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो SUBSCRIBE जरूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए नमस्कार, thank you, THANKS FOR WATCHING.